बिंदुओं चार कोमा माइनस एक और माइनस दो कोमा माइनस तीन को जोड़ने वाले रेखाखंड को समत्रिभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। आपके पास दो बिंदु दिए गए हैं और इन दो बिंदुओं के बीच की दूरी को तीन समत्रिभाजित किया गया, यानी कि तीन बराबर बराबर हिस्सों में बांट दिया गया है। आपने वह बिंदु निकालनी है। चलो डायग्राम से समझते हैं क्वेश्चन क्या है। तो मैं दो बिंदु ले रहा हूँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक। आपके पास है चार कोमा माइनस एक और माइनस दो कोमा माइनस का तीन। इन दोनों बिंदुओं को मैं जोड़ देता हूँ। तो ये दो बिंदुओं की जो दूरी है वह तीन बराबर हिस्सों में बटी हुई है, यानी कि एक दो तीन। ये भी एक किलोमीटर है, ये भी एक किलोमीटर है, ये भी एक किलोमीटर। आसानी है समझने के लिए। तो इस बिंदु को मैं ए नाम ले लेता हूँ, इस बिंदु को नाम ले लेता हूँ बी, इसको ले लेता हूँ पी, इसको ले लेता हूँ क्यू, यानी कि हमें पी और क्यू बिंदु निकालनी है। तो सबसे पहले हम निकाल लेंगे हम पी। तो उसके लिए इसी डायग्राम को मैं दोबारा बना लेता हूँ। तो ये आपके पास है पी, यहाँ पर है ए, यहाँ पर है बी, चार कोमा माइनस एक और माइनस दो कोमा माइनस तीन। तो आपके पास जो ये पी बिंदु है वह बढ़ जाएगा आपके पास एक रेशो दो के अंदर। यहाँ आपके पास दो टुकड़े हैं तो ये दो टुकड़े हैं, ये एक टुकड़ा है तो ये एक टुकड़ा है, यानी एम वन की वैल्यू आपके पास है ये एक, एम टू की वैल्यू आपके पास है ये दो, X one Y one X two Y two. आपने ये बिंदु निकालना है तो इसको ले लेंगे हम एक्स और वाई, लगा देंगे विभाजन सूत्र, आपके पास आ जाएगा एक्स बराबर एम वन एक्स टू जमा M two X one divided by M one plus M two. तो एम वन की वैल्यू आपके पास है एक गुना में एक्स टू की वैल्यू आपके पास माइनस का दो जमा एम टू की वैल्यू आपके पास है दो गुना एक्स वन की वैल्यू आपके पास है चार बटे में M one plus M two, यानी कि एक जमा में ये दो हो जाएगा। सोल्व कर लेंगे तो ये मेरे माइनस का दो आ जाएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा, बटे में आ जाएगा तीन। तो ये मेरे पास आ जाएगा छः भाग में तीन, यानी कि आ जाएगा दो। ऐसे ही हम वाई का मान निकालेंगे, फॉर्मूला लगा देंगे विभाजन सूत्र का, तो हमारे पास आ जाएगा एम वन वाई टू जमा M two Y one divided by M one plus M two. M one एक, वाई टू माइनस का तीन जमा एम टू दो, वाई वन माइनस का एक, भाग में मेरे पास आ जाएगा एक जमा में दो। तो ये माइनस का तीन हो जाएगा, ये माइनस का दो हो जाएगा और यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा तीन, यानी कि माइनस पाँच भाग में तीन। आपके पास पी बिंदु के निर्देशांक आए हैं दो कोमा माइनस पाँच भाग में तीन। ऐसे हम निकाल लेंगे क्यू के निर्देशांक। तो इस डायग्राम को मैं दोबारा यहाँ बना देता हूँ। ये आपके पास ए है, ये आपके पास बी है और ये आपके पास है क्यू। चार कोमा माइनस एक माइनस दो कोमा माइनस तीन है। ये मेरे पास एक्स कोमा वाई हो जाएगा और ये पूरी वैल्यू आपके पास हो जाएगी अब दो रेशो, ये मेरे पास हो जाएगा एक, यानी कि एम वन की वैल्यू मेरे पास आएगी दो, एम टू की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी एक, X one Y one X two और ये हो जाएगा वाई टू। तो हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है तो हम लगा देंगे विभाजन का सूत्र, एक्स बराबर एम वन एक्स टू जमा M two X one divided by M one plus M two. M one आपके पास है दो, एक्स टू आपके पास है माइनस का दो जमा एम टू आपके पास है एक गुना में एक्स वन आपके पास है चार, भाग में मेरे पास होगा दो जमा में एक, तो ये हो जाएगा माइनस का चार जमा चार भाग में तीन, यानी कि जीरो भाग में तीन मेरे पास आ जाएगा जीरो। अब निकालेंगे वाई के लिए। वाई के लिए आपके पास फॉर्मूला बनेगा एम वन वाई टू जमा M two Y one divided by M one plus M two. M one आपके पास दो है, वाई टू आपके पास माइनस का तीन है जमा एम टू आपके पास एक है और वाई वन आपके पास माइनस का एक है। M one plus M two यानी कि दो जमा में ये हो जाएगा एक, तो यहाँ पर मेरे पास हो जाएगा माइनस का छः माइनस का एक भाग में तीन, यानी कि माइनस सात भाग में तीन। आपके पास क्यू के जो निर्देशांक आएंगे वो आपके पास है जीरो कोमा माइनस सात भाग में तीन। तो हम आप अपना मेन आंसर लिख देंगे। दो कोमा माइनस पाँच भाग में तीन और जीरो कोमा माइनस सात भाग में तीन। यही है आपका उत्तर।